Namaste Car और आज हम खड़े हैं german liftback के सामने, जिसका नाम है Audi RS7. 2013 में लॉन्च हुई थी और ये 2020 का सेकंड जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ Petrol में एक ही मॉडल आता है Sportback, जिसकी कीमत है on road 2 crore rupees. Audi A7 range में सबसे महंगा और powerful वेरिएंट है RS7. Sebastiano Russo ने डिज़ाइन की है A7. Four K eight code name है इस जनरेशन RS7 का। 1970 की Audi 100 coupe S fastback को रिप्लेस किया था A7 range ने। RS7 में ब्लैक अपीयरेंस पैकेज है। Volkswagen ग्रुप के MLBevo platform पर बनी है RS7, जिस पे Q7, A8, Q8, Bentley Bentayga, Lamborghini Urus और Porsche Cayenne भी बने हैं। Steel और aluminium से बनी है RS7 की बॉडी। Germany स्थित Audi के Neckarsulm plant में असेंबली होती है RS7 की। स्पोर्टी RS स्टाइलिंग है, फ्रंट सेंसर्स हैं और ये RS style three D honeycomb single frame grille, RS7 की badging, black Audi rings, front camera और ये है HD matrix LED headlamp, Audi laser light, DRL और वॉशर सिस्टम के साथ। रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं, sunroof, shark fin antenna, power adjustable, folding, heated और ऑटो डिमिंग आउटसाइड मिरर्स हैं मेमोरी के साथ। स्कर्टिंग्स, 5 मीटर लेंथ है, 1.4 मीटर हाइट है और लगभग 2100 केजी कर्ब वेट है RS7 का। Lift back sloping roof line है, जिसे Sportback भी कहा जाता है। और ये हैं 22 इंच के 5 V spoke black diamond turn alloy wheel, दो और डिज़ाइन और 21 इंच के अलॉयस का भी ऑप्शन है। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे, सेरेमिक ब्रेक्स का भी ऑप्शन है। पी ज़ीरो टायर्स हैं, Audi स्पोर्ट की ब्रांडिंग। ये फेमस नार्डो ग्रे कलर आप देख रहे हैं, ब्लू, रेड, वाइट, सिल्वर और ब्लैक कलर का भी ऑप्शन है। R S brakes, matte aluminium package का भी ऑप्शन है, जिसमें front spoiler, side flaps, outside mirror और विंडो ट्रिम्स मैट aluminium में मिलेंगी। RS7 से नीचे S7 और A7 के Petrol, प्लग इन हाइब्रिड और डीजल वेरिएंट्स भी आते हैं, बट उनको India नहीं लाया गया अभी। Quattro permanent all wheel drive है, सेल्फ लॉकिंग सेंटर डिफरेंशियल के साथ, बढ़िया कंट्रोल और बेहतरीन रिस्पॉन्स के लिए। ऑल व्हील स्टीयरिंग है RS7 में, काफ़ी अट्रैक्टिव रियर डिज़ाइन है।
RS style oval sport exhaust tail pipes हैं साउंड एडजस्टमेंट के साथ। रियर सेंसर्स हैं और ये हैं LED combination tail lamp, Audi का लोगो, RS7 की बैजिंग और ये adaptive electric spoiler 100 kilometre per hour तक की स्पीड में स्पॉइलर बाहर आ जाएगा। High mount stop lamp LED. और यहाँ से भरेंगे Petrol, कैपलेस फ्यूल फिलर है। आर एस स्पोर्ट सस्पेंशन है डायनामिक राइड कंट्रोल के साथ, शानदार रोड ग्रिप और हैंडलिंग के लिए। माइल्ड हाइब्रिड इलेक्ट्रिक कार है RS seven, forty eight volt electrical system और belt alternator starter B A S के साथ, जो 16 हॉर्स पावर तक रिकवर करके लिथियम आयन बैटरी में सेव कर देगा बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए। स्टार्ट स्टॉप मोड भी है ज़्यादा एवरेज के लिए। व्हील सेलेक्टिव टॉर्क कंट्रोल है बढ़िया हैंडलिंग के लिए। सिलेंडर ऑन डिमांड सिस्टम है जो इंजन स्पीड के हिसाब से दो, तीन, पाँच या आठ सिलेंडर्स डीएक्टिवेट कर सकता है बेहतर एवरेज के लिए। safety के अंदर eight airbags, A B S, E B D, electronic stability control, hydraulic brake assist, tyre pressure monitoring system, 360 view camera, park assistant, electronic immobiliser, Audi pre sense basic और I S O fix child seat mounting मिलेगी। वाइड बॉडी डिज़ाइन है RS7 का। Audi ड्राइव सेलेक्ट के अंदर दो मोड्स हैं, आर एस वन और आर एस टू। safety के लिए यूरो एनकैप ने पाँच में से पाँच स्टार्स दिए हैं RS7 को। कूपे जैसा ग्रैंड टूरर डिज़ाइन है RS7 का। और की से ही ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा बूट। तो यहाँ आपको मिलेगी 535 लीटर की boot space, alloy spare wheel. Rear seats fold करने पर 1390 लीटर की स्पेस बन जाएगी। साइड में पॉकेट, LED लाइट, इधर भी लाइट, 12 वोल्ट का पोर्ट।
Parcel tray, curtain, spare wheel हटाकर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बूट स्पेस है। और यहाँ नीचे आएगा स्पेयर व्हील, साइड में टूल किट है और वन टच से क्लोज हो जाएगा बूट। अच्छा, बूट क्लोज करने का दूसरा बटन है। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। frameless doors हैं। 16 स्पीकर्स का Bang and Olufsen three D sound system मिलेगा RS7 में। स्पीकर, रेड स्टिचिंग है, पावर विंडो का बटन, नीचे काफ़ी स्पेस, बैंग एंड ओलुफसन के स्पीकर, स्कफ प्लेट और ये है वेलकोना लेदर अपॉल्स्ट्री, चार और अपॉल्स्ट्री और 25 इयर्स एनिवर्सरी पैकेज अपॉल्स्ट्री का भी ऑप्शन है। एम्बिएंट लाइटिंग है और ये आर्मरेस्ट, इसके अंदर थोड़ी स्पेस और यहाँ दो ग्लास होल्डर, आर एस की एम्बॉसिंग और यहाँ से आप सीट को फोल्ड कर सकते हैं। सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी, सनरूफ है, पिलर्स पे एसी वेंट हैं और ये लाइटर और यहाँ से आप रियर एसी कंट्रोल कर सकते हैं, टेम्परेचर और फैन की स्पीड, दो एसी वेंट और ऐसा दिखता है dashboard. Electromechanical progressive steering system है और यहाँ दो LED रीडिंग लाइट्स हैं। सॉफ्ट डोर क्लोज फीचर है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी डोर पे नीचे स्पीकर, बॉटल होल्डर, काफ़ी स्पेस है। पावर विंडो के कंट्रोल्स, ओ आर वी एम के कंट्रोल, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन, बूट खोलने का बटन, Audi स्पोर्ट का प्रोजेक्शन, RS7 की स्कफ प्लेट और ये tyre pressure information, electrically adjustable front seats हैं, एस स्पोर्ट सीट्स हैं, फोर वे लंबर सपोर्ट और वेंटिलेशन के साथ।
और ये है speed dependent power assisted steering, pedals, bonnet खोलने का लीवर, यहाँ ड्राइवर के लिए थोड़ी स्पेस है, लाइट के कंट्रोल्स, आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी स्पेस है, वायरलेस चार्जिंग है, सिम, एसडी कार्ड, यूएसबी के पोर्ट्स हैं, लाइट दी गई है और electric parking brake, auto start stop button, यहाँ दो ग्लास होल्डर्स हैं, लाइटर है और ये Audi का एश ट्रे कैन और ये है eight speed Tiptronic automatic transmission, volume के कंट्रोल, पार्किंग के कंट्रोल, ये ड्राइवर असिस्ट और इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन और ये है 8.6 इंच की touch screen, four zone automatic climate control AC है, Audi drive select, traction control और हैजार्ड लाइट के बटन्स हैं। यहाँ से आप ऑटो स्टार्ट स्टॉप, स्पॉइलर को कंट्रोल कर सकते हैं। एग्जॉस्ट साउंड भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और ये है 10.1 इंच का M M I touch infotainment, support करेगा satellite navigation, A C control, U S B, WiFi hotspot, voice command, Bluetooth, Apple CarPlay और एंड्रॉयड ऑटो। ये media, telephone, navigation, phone apps, car settings, Audi drive select, comfort, auto, dynamic, efficiency modes, R S one, R S two modes, ये R S monitor, car temperature, engine oil, tyre pressure, ये जी मीटर, ये एफिशिएंसी असिस्ट, सीट सेटिंग्स, ये क्लाइमेट कंट्रोल, आयन, पार्किंग असिस्टेंस, ये ड्राइवर असिस्ट, ये सेटिंग्स और सर्विस, ये car settings, general settings, display और brightness settings, sound settings, messages, दो एसी वेंट्स हैं और ये कैमरा 360 डिग्री व्यू है, ये 3D ओवरहेड व्यू, ये शानदार डैशबोर्ड की फिनिश, हेड अप डिस्प्ले है, क्वात्रो और व्हील ड्राइव की बैजिंग, लॉकेबल ग्लोव बॉक्स है और ये passenger side vanity mirror light के साथ, auto dimming rear view mirror, दो LED रीडिंग लाइट्स हैं और ये है पावर पैनारोमिक सनरूफ। बाहर से सनरूफ काफ़ी कूल लगती है, पॉप आउट हो जाती है बाहर। और ये है flat bottom fully perforated R S sport leather steering wheel और ये driver side vanity mirror light के साथ, आर एस की बैजिंग है स्टीयरिंग पे। ये R S mode, phone, volume, head up display और वॉइस कंट्रोल, ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल, पैडल शिफ्टर, वाइपर के कंट्रोल्स, लाइट के कंट्रोल, एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल और ये है 12.3 इंच का वर्चुअल कॉकपिट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा coolant temperature, speed, RPM, fuel level, outside temperature, range, average और कई इंफॉर्मेशन।
Date time, average, short term memory, long term memory, driver assist, on board computer, sport displays, engine data, power torque, G meter, lap times, lap statistics, acceleration management और ये reduce display, Bluetooth, telephone, navigation. आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं Petrol engine. Laser light सब ऑन हो गई हैं। तो ये है 4000 cc V8 twin turbo BS6 fuel stratified injection FSI petrol engine 48 volt mild hybrid system के साथ। 600 हॉर्स पावर है 800 एनएम टॉर्क है। 8 का एवरेज मिलेगा 73 लीटर के फ्यूल टैंक से। 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 3.6 सेकंड्स में। 250 किलोमीटर पर आवर की लिमिटेड टॉप स्पीड है। Optional R S dynamic package plus लेने पे 305 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलेगी। 48 वोल्ट माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम की वजह से अगर ड्राइवर 55 से लेकर 160 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड के बीच में एक्सीलेटर से पैर हटाता है तो कार 40 सेकंड्स तक इंजन ऑफ करके चल सकती है। ये खासियत है Audi के माइल्ड हाइब्रिड इलेक्ट्रिक सिस्टम की। 4000 सीसी V8 engine है, ट्विन टर्बो। तो ये था V8 TFSI engine, ये वॉशर सिस्टम। तो कैसी लगी आपको Audi RS7 हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.